Hello and welcome back to our channel दोस्तों। इस वीडियो में हम बात करेंगे आईपीओ में कैसे invest करें। आईपीओ जिसमें पाँच से दस दिन में प्रॉफिट कमाने के लिए हर कोई invest करना चाहता है। तो यदि आप भी आईपीओ में invest करना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम आपको angel one मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू आईपीओ में invest करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। सो बने रहेगा इस वीडियो में एंड तक। और यदि आप हमारे चैनल पे नए हो, इसी तरह के कंटेंट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सको। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने angel one एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। यदि आपका इसमें डीमेट अकाउंट नहीं है तो अकाउंट ओपनिंग लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप आसानी से सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके इसमें अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उसके बाद में जैसे ही आप इसको ओपन करोगे, इसका जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यदि आप आईपीओ में invest करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर पे जो थ्री लाइन्स दिए गए हैं आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको एक ऊपर में एक ट्रेड का ऑप्शन दिया गया है, आपको ट्रेड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको एक नीचे में आईपीओ का ऑप्शन भी देखने को मिल रहा है, आपको आईपीओ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही हमने आईपीओ के ऑप्शन पे क्लिक किया, जो भी आईपीओ फिलहाल करंट में चल रहे हैं उनका लिस्ट आपको यहाँ पे शो कर दिया जाता है। जितने भी आईपीओ फिलहाल करंट में चल रहे हैं सारे के सारे आपको यहाँ पे शो कर दिए जाएंगे। तो अभी फिलहाल आप यहाँ पे देख सकते हैं एक आईपीओ अभी ओपन है, उसका नाम है aditya birla Sun Life AMC limited. जो इसका आईपीओ है वो भी फिलहाल में चल रहा है और इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्लोज डेट है वो एक अक्टूबर है और इसका टाइमिंग भी आपको यहाँ पे दिया गया है कि सोलह पैंतालीस यानी शाम की चार बज के पैंतालीस मिनट से पहले पहले आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा यदि आप इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो। उसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं इसका प्राइस बैंड क्या है। तो प्राइस बैंड की बात करें तो इसमें आपको छः सौ पचानवे रुपये से लेके आपको सात सौ बारह रुपये तक का इसका जो प्राइस बैंड है, इसमें आपको कोई भी कट ऑफ है वो आप इसमें एंटर कर सकते हैं। उसके बाद में नीचे में एक ओवरऑल सब्सक्रिप्शन स्टेटस का भी ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आप इसका दूसरा दिन चल रहा है और कितने लोग इसे सब्सक्राइब कर चुके हैं यानी अप्लाई कर चुके हैं वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव सिक्स गुना इसको सब्सक्राइब कर चुके हैं। इसके नीचे में आपको एक नाउ मोर का ऑप्शन भी दिया गया है, यहाँ से आप इसके बारे में डिटेल्स में जानकारी ले सकते हैं, कितने का लोट है, मैक्सिमम कितने आप अलॉट, अप्लाई कर सकते हैं, सारी आपको यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी। और एक नीचे में ऑप्शन दिया गया है आईपीओ एप्लीकेशन स्टेप्स, यानी आपको किस किस स्टेप्स को फॉलो करके और आप आईपीओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यदि हम अप्लाई करना चाहते हैं तो जो अप्लाई का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही हमने यहाँ पे क्लिक किया, aditya birla Sun Life AMC limited का जो भी आईपीओ है इसका जो भी ऑर्डर प्लेस का जो सेक्शन है वो ओपन हो चुका है। इसमें आपको सबसे ऊपर में आपको यहाँ पे दिया गया है मिनिमम लॉट वन है और मैक्सिमम लॉट आप फोर्टीन कर सकते हैं। तो यदि आप मिनिमम लॉट वन यानी आपको एक लॉट में बीस क्वांटिटी मिलने वाली है, बीस शेयर आपको मिलने वाले हैं। तो मैक्सिमम आपको इसमें कट ऑफ प्राइस है वही आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, आप इसमें चेंजेस है वो नहीं कर सकते हैं। तो जैसे सात सौ बारह रुपये का एक शेयर है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको बीस शेयरों के कितने रुपए आपको यहाँ पे पे करने पड़ेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं चौदह हज़ार दो सौ चालीस रुपये आपको यहाँ पे टोटल पे करने पड़ेंगे एक लॉट के अंदर। यदि आप यहाँ से लॉट चेंज करते हो तो आपको यहाँ पे जो भी आपका प्राइस है वो आपको यहाँ पे चेंज हो चुका है अट्ठाईस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये। अब आपको यहाँ पे मिलेंगे शेयर चालीस शेयर मिलेंगे। तो जितने भी आप क्वांट यानी लॉट आप बाई करना चाहते हो वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद में जो भी आपका प्राइस आएगा वो आपको यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। उसके बाद में नीचे में आपको एक यूपीआई आईडी का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। आपको यहाँ से यूपीआई के माध्यम से ही पेमेंट करना है और आप मैक्सिमम दो लाख रुपए तक आप आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं यदि आप एक रिटेल इन्वेस्टर है तो। तो उसके लिए आपको यहाँ पे यूपीआई आईडी का ऑप्शन दिया गया है। यूपीआई आईडी यदि आपको नहीं पता है कि आप अपने फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम में कैसे यूपीआई आईडी चेक किया जाता है, तो हमने आई बटन में एक वीडियो दिया गया है। उस वीडियो को चेकआउट करने के बाद में आप किसी भी एप्लीकेशन में यूपीआई आईडी कैसे पता करते हैं वो आप चेक कर सकते हैं। तो यदि आपको नहीं पता है तो उस वीडियो को आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना यूपीआई आईडी है वो एंटर करना है और उसके बाद में यदि आप यूपीआई आईडी के एंड में एट द रेट जो भी लगाते हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जैसे आप at the rate S B I लगाते हैं, at the rate Y B L लगाते हैं तो वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आपको only for at the rate से पहले की यू पी I I D है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद में जो नीचे में जो इन्वेस्ट का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे जो कंफर्म का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया, आपका जो भी यूपीआई एप्लीकेशन है उसमें आपको एक रिक्वेस्ट सेंड किया जाएगा। जैसे आपने यहाँ पे फ़ोनपे का यूपीआई आईडी एंटर किया है तो आपको फ़ोनपे में रिक्वेस्ट जाएगा, और यदि आपने गूगल पे का किया है तो गूगल पे में जाएगा, और यदि आपने पेटीएम का यूपीआई आईडी यहाँ पे एंटर किया है तो पेटीएम में रिक्वेस्ट जाएगा। जैसे ही आप पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन करोगे या फिर आप फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो उसमें उसी बैंक अकाउंट से वो लिंक होना चाहिए जिससे आप यहाँ पे पेमेंट कर रहे हो, जो आपका इस डीमैट अकाउंट में लिंक है। तो उसमें आपको रिक्वेस्ट में पे नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपना जो भी ये यूपीआई पिन है वो एंटर करना है और आपको वहाँ से पेमेंट है वो सक्सेसफुली कर देना है। जैसे ही आपने पेमेंट कर दिया है, आपके बैंक अकाउंट से जितना भी यहाँ से एक लोट का वैल्यू है वो आपके बैंक अकाउंट से ब्लॉक हो जाएगा। जब तक कि आईपीओ का अलॉटमेंट स्टेटस नहीं आएगा तब तक आपका वो वैल्यू ब्लॉक रहेगा। और यदि आपका आपको शेयरों का अलॉटमेंट हो जाता है तो आपके डीमेट अकाउंट में शेयर आ जाएंगे और आपका जो भी पैसा है वो ब्लॉक्ड वैल्यू वहाँ से डिडक्ट हो जाएगा। और यदि आपको शेयर नहीं अलॉट होते हैं तो आपका जो भी पैसा है वो आपको वापस बैंक अकाउंट में रिफंड कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप ipo में आसानी से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और आपको इसमें पाँच से दस दिन में अच्छा खासा प्रॉफिट होने की बहुत ही ज़्यादा संभावना रहती है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे करना है। उसके बाद में यदि आप स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ऑर्डर स्टेटस का ऑप्शन भी दिया गया है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको यहाँ पे एक ऑर्डर बुक का ऑप्शन भी दिया गया है, ipo apply जो लिस्ट आती है उसके पास में, वहाँ से भी आप इसको चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ipo में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यदि आप ipo में अलॉटमेंट स्टेटस देखना चाहते हैं तो हमारे आई बटन में दिए गए वीडियो को देखने के बाद आप ipo का अलॉटमेंट स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए सीखते रहो, कमाते रहो और खुश रहो।